Competition Hub के वीडियो लेक्चर में स्वागत है स्टूडेंट्स आपका। और आज मैं आपको BPSC, बिहार एसएससी का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जो कि कृषि एवं पशुपालन, बिहार से जुड़े हुए कृषि एवं पशुपालन एक टॉपिक है जहां से क्वेश्चंस एग्जाम में देखे जाते हैं, वो मैं करवाऊंगा। तो इस वीडियो को पूरा अच्छे से देखेंगे और लास्ट में हम लोग इसका जो है ऑब्जेक्टिव सेट एक प्रैक्टिस करेंगे, जिससे क्या होगा कि हम जो पढ़ेंगे उस पता चल जाएगा कि हमने कितना उससे सीखा और जो एग्जाम में किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इस टॉपिक से वो क्लियर हो जाएगा। और इस टॉपिक के अंतर्गत हम मेंस में किस प्रकार से कृषि से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसकी भी चर्चा करेंगे। और बिहार में कृषि के पिछड़ेपन के क्या कारण हैं और इस कारण को किस प्रकार से दूर किया जा सकता है उसकी भी चर्चा करेंगे, क्योंकि इससे हमारे अंदर एक कॉन्सेप्ट विकसित होगा। और यह बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है क्योंकि बिहार एक कृषि प्रधान राज्य है जैसा कि आपको पता होगा, और यहाँ की 80 प्रतिशत आबादी किसी न किसी रूप में कृषि पे ही निर्भर करती है, ये भी आपको पता होगा। तो कृषि कितना महत्वपूर्ण है बिहार के लिए ये आप समझ ही रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे और अन्य उद्योग धंधों का विकास तो उतना हो नहीं पाया है, एकमात्र कृषि है जिसके माध्यम से यहाँ के लोग जो है जीविकोपार्जन जो गरीब लोग हैं वो कर पाते हैं। तो इसलिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है कृषि और पशुपालन। तो इसको जो है अच्छे से समझने का प्रयास कीजिए। चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ आपका मेन टॉपिक कृषि। पहले कृषि, फिर पशुपालन, फिर आपका जो है इसकी समस्याएं, कारण और परिणाम को देखेंगे हम। यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स लिखा हुआ है बिहार एक कृषि प्रधान राज्य। सबसे पहले अगर जब भी हम मेंस में भी राइटिंग करेंगे यहाँ पर, तो सबसे पहले हम ये लाइन जरूर लिखेंगे बिहार के परिप्रेक्ष्य में कि बिहार एक कृषि प्रधान राज्य है और यहाँ की लगभग इक्यासी प्रतिशत जनसंख्या अपने जीविकोपार्जन के लिए कृषि पर निर्भर है। ठीक है, राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में कृषि का योगदान बहुत ही ज़्यादा यानी बयालीस प्रतिशत तक है। जो भी आपका जीडीपी है बिहार का, उसमें कृषि का ही योगदान उसमें बयालीस प्रतिशत है। राज्य की कुल कृषि योग्य भूमि 80 प्रतिशत से अधिक है। जितनी भी भूमि बिहार के पास है उसका 80 प्रतिशत भाग यहाँ पे क्या है, कृषि योग्य भूमि है। लेकिन जो हमारा क्षेत्र है, शुद्ध बोया गया क्षेत्र जहाँ पे कृषि किया जा रहा है, वो संतावन दशमलव छः प्रतिशत है। अन्य क्षेत्र में बाढ़ के कारण या किसी अन्य कारणों से जो है वह बोया नहीं जाता है। लेकिन जो आपका 80 प्रतिशत क्षेत्र जो कह ले कि अगर उसको ढंग से किया जाए तो वो कृषि योग्य बन सकता है। बिहार राज्य के तीन स्पष्ट कृषि जलवायु क्षेत्र में जो है बिहार राज्य को विभाजित किया जा सकता है और किया गया है। ठीक है, और वो है zone one, zone two, zone three. कई बार ये क्वेश्चंस BPSC में पूछे जाते हैं, कोई जिला का नाम दे सकता है, पूछेगा कि कौन सा कौन जोन में पड़ता है। ठीक है, तो जोन थोड़ा सा हम इमेज आपको दिखा दें।
ये इमेज आप देख पा रहे होंगे। देखिए यहाँ पे कृषि का जो जलवायु का जो क्षेत्र है, कृषि जलवायु, एक बार ये क्वेश्चन BPSC में भी पूछा गया था, ठीक है। हो सकता है पूछ देगा कि सीतामढ़ी बिहार के किस कृषि जलवायु क्षेत्र में है। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर सबसे पहले उत्तर जो आपका ये उत्तर और पश्चिम का क्षेत्र है, उधर से हम स्टार्ट करते हैं zone one, zone two, zone three. तो ये एक तरीका से देखिए क्लॉक वाइज हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे, लेकिन उत्तर पश्चिम से स्टार्ट करना है आपको, यानी उत्तर पश्चिम जिधर आपका, जिसमें आपका वैशाली, मुजफ्फरपुर, पटना ये सब आ जाता है, ठीक है। पटना सॉरी बीच में है, जोन थ्री बी में है। इधर आपका मुजफ्फरपुर, गंगा के जो उत्तर साइड, उत्तर मैदानी वाला भाग है, उत्तर पश्चिम भाग, जिसे पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सिवान, सारण, मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी, मधुबनी, दरभंगा, समस्तीपुर, वैशाली, बेगूसराय, ये क्या है आपका जोन एक के अंतर्गत रखा गया, कृषि जलवायु जोन एक, यानी उत्तर पश्चिम से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में शुरू करेंगे। दूसरा है जोन टू, उसके बाद है आपका खगड़िया, यानी बेगूसराय तक आपका जोन वन में है, उसके बाद आपका खगड़िया, सहरसा, मधेपुरा, सुपौल, अररिया, ये सब उत्तर पूर्वी जो जिले हैं वो जोन टू के अंतर्गत है। और ये जो नीचे वाला दक्षिण बिहार है वो पूरा जोन तीन के अंतर्गत आता है। तो इसको भी दो पार्ट में बांट दिया गया है, जोन थ्री ए और थ्री बी। अगर जनरली क्वेश्चन पूछेगा दक्षिण बिहार के राज्य तो तीन में ही है, जोन थ्री में ही है दक्षिण बिहार के जितने भी जिला हैं, ठीक है। जैसे आपका यहाँ पर जमुई है, बांका हो, चाहे भागलपुर हो, मुंगेर हो, सभी जोन थ्री में ही आते हैं। तो जोन थ्री ए जो आपका दक्षिण पूर्वी हो गए या दक्षिण पश्चिमी हो गए, जो भी जिला है वो जोन थ्री बी में आते हैं। तो बिहार का मैप आप ज़रूर बार बार देखेंगे। BPSC वाले जो भी स्टूडेंट्स हैं, यहाँ से कई क्वेश्चंस, एक दो क्वेश्चंस मैप से जुड़ा हुआ क्वेश्चंस हर एक बार BPSC में दे ही देता है, तो एक बार अच्छे से मैप भी देख करके एग्जाम में जरूर जाएंगे। चलिए अब मैं मेन टॉपिक पे आते हैं। तो zone one, zone two, zone three आपने देखा। जोन थ्री को जोन थ्री ए और थ्री बी में बांटा गया है। उत्तर पश्चिम जोन में तेरह जिले सम्मिलित हैं और यहाँ पे औसत वर्षा जो है एक सौ चार से 145 सेंटीमीटर का होता है, यानी वर्षा है। अच्छा ठीक है। उत्तर पूर्वी जोन में जो सबसे ज़्यादा वर्षा होता है बिहार में, जैसे आपका किशनगंज अररिया है तो उधर बहुत ज़्यादा बारिश होती है, तो यहाँ पे 120 से 170 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है, ठीक है। 120 प्लस वर्षा यानी सामान्य से ज़्यादा वर्षा हुआ, ठीक। उसके बाद है आपका औसत वार्षिक वर्षा जो है सबसे कम जो है दक्षिण बिहार में, यानी जो आपका तीन है जोन तीन, जिसमें टोटल सम्मिलित जिले सत्रह हैं, थ्री ए और थ्री बी मिला करके, तो इसमें वर्षा सबसे कम होता है, निन्यानवे से 130 सेंटीमीटर ही होता है। और प्रमुख मृदा को देखिए, मिट्टी, तो जोन वन में बलुई दोमट मिट्टी है और जोन टू में चिकनी मिट्टी और दोमट दोनों है और जोन तीन में तीनों प्रकार के मिट्टी हैं, दोमट, बलुई और चिकनी। पहले में सिर्फ बलुई दोमट है, उसके बाद चिकनी इसमें ऐड हो जाएगा दोमट के साथ। जोन टू में और जोन थ्री में दोमट, बलुई और चिकनी तीनों तरह की मिट्टी उसमें है। अब फसल के प्रकार, किस किस प्रकार के फसल बिहार में बोए जाते हैं उसकी चर्चा करेंगे हम, ठीक है। बिहार में मुख्यतः तीन प्रकार के फसलों की कृषि की जाती है, आपको पता होगा ये बात, खरीफ, रबी और जायद। जो ये तीन फसल हैं सीजनली मौसम में, ये अलग अलग मौसम में किए जाते हैं। फसल के प्रकार यहाँ देखिए, बोए जाने की अवधि, काटे जाने की अवधि, फसलों के नाम। रबी फसल, रबी फसल यानी ऐसा फसल जो ठंड महीने में हो, यानी अक्टूबर से नवंबर के बीच में बोया जाता है और मार्च अप्रैल में काट लिया जाता है, उसको हम रबी फसल कहते हैं। यानी ठंड महीने में होने वाला फसल रबी फसल है। जैसे आप देखते होंगे गेहूं होता है, चना, जौ, मटर, सरसों, आलू, राई इत्यादि। उसके बाद है खरीफ फसल। खरीफ फसल ऐसा फसल जो गर्मी महीना में हो जनरली, ठीक है, यह जून जुलाई में बोया जाता है और नवंबर दिसंबर में काट लिया जाता है। इसमें आपका हो गया आपका धान, गन्ना, तिलहन, ज्वार, बाजरा, मक्का, अरहर इत्यादि। कई बार पूछा जाता है कि आ, मक्का किस प्रकार का फसल है, तो याद रखना है जितने भी मोटे अनाज है वो लगभग सब खरीफ फसल ही है, ठीक है। और जैसे ज्वार है, बाजरा है, मक्का है, अरहर है, ठीक है। और धान, गन्ना, धान इसलिए भी हम खरीफ है क्योंकि यह बरसात में होता है, आपको पता होगा, और जून जुलाई और नवंबर दिसंबर के बाद, जून के बाद ही बरसात आती है, तो ये इससे भी आपको याद रहेगा। गन्ना एक याद रखना है आपको, ठीक है। और तिलहन जो फसल होते हैं बहुत सारे, ठीक है, वो इसी मंथ में होते हैं, खरीफ में, ठीक है, खरीफ सीजनली सीजन में होते हैं, ठीक है। उसके बाद है गर्मा या जायद, जो कि मई जून में बोए जाते हैं और जुलाई अगस्त में जो है <clears throat> हो जाते हैं। तो इसमें मक्का भी है, मक्का जो है आपका जायद में भी आता है, मरुआ है, जूट है, ये सब आता है। और आपका ककड़ी, खीरा ये सब भी है, वो जायद फसल में ही आते हैं, जो खीरा, तरबूज जो आप खाते हैं, ठीक है, तरबूज, खीरा, ये सब भी जायद फसल के अंतर्गत आते हैं। इसको गर्मा फसल भी कहते हैं। तो इसके अंतर्गत राई है, मक्का है, जूट है, मड़ुआ। मड़ुआ भी एक प्रकार का फसल है, खाद्य पदार्थ है जिसको कि खाया जाता है, मोटे अनाज के अंतर्गत आता है, लेकिन यह गर्मा फसल है, जायद फसल। अब देखिए बिहार के प्रमुख जो फसल हैं उनके उत्पादक क्षेत्र कौन कौन से हैं, वो है चावल में चंपारण, पूर्णिया, वैशाली, सारण, सिवान, गोपालगंज, समस्तीपुर, पटना, मुंगेर। गेहूँ में चंपारण, वैशाली, मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी। मक्का, चंपारण, मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी, दरभंगा, सहरसा और सारण। जौ, ज्वार, चंपारण, पूर्णिया। बस ये देख लीजिए और यहाँ से पूछेगा तो बस ये पूछ सकता है कि किस क्षेत्र में उत्पादकता या उत्पादन ज़्यादा है, वो मैं आगे चर्चा करूँगा। तिलहन सरसों में पूर्णिया, मुजफ्फरपुर, तिरहुत और पटना है। पटना याद रखिएगा कि आपके दलहन में पटना जिला बहुत आगे है, ठीक है, और तिलहन में भी है। ये सब देख लीजिए। सरसों पूर्णिया, मुजफ्फरपुर, तिरहुत और पटना। तिल गया में है। तिल का एकमात्र उत्पादक सबसे बड़ा क्षेत्र गया है, ठीक है। गया का तिलकुट भी आपने नाम सुना होगा, तो तिल सबसे ज़्यादा गया में होता है। तीसी पटना, तिरहुत, भागलपुर, मुजफ्फरपुर, ये भी एक प्रकार का खाद्य पदार्थ है। दलहन, दलहन में अरहर है, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी, जो आपका बिहार का उत्तरी भाग है उसमें सबसे ज़्यादा अरहर होता है, सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा की तरफ। उसके बाद है चना। चना में आपका सबसे ज़्यादा पटना आगे है दलहन में, चना का दाल। मसूर में भी पटना है, तो दलहन में अगर पूछे तो पटना आप दे सकते हैं। गन्ना चंपारण आगे है, जो आपका उत्तर पश्चिम भाग है चंपारण, पूर्वी चंपारण या पश्चिम चंपारण, वहाँ सबसे ज़्यादा आप देखेंगे कि चीनी का उत्पादन होता है। गन्ने की खेती बिहार में उसी क्षेत्र में होता है। जूट को अगर देखें तो वह सबसे ज़्यादा जो आपका दक्षिण पूर्वी भाग है, उत्तर पूर्वी भाग, पूर्णिया, सहरसा के तरफ जूट का उत्पादन, यानी बंगाल से सटे हुए जिला में ये जूट का उत्पादन होता है। तंबाकू, तंबाकू दरभंगा, मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी, मुंगेर और पूर्णिया में बहुत ज़्यादा मात्रा में तंबाकू का उत्पादन होता है। और आपको पता होगा कि मुंगेर में जो है सिगरेट फैक्ट्री है, ठीक है। तो तंबाकू पूछे तो आप मुंगेर अगर ऑप्शन में हो तो वो भी हो सकता है, और दरभंगा, मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर ये सब में तो तंबाकू होता ही है। ये व्यवसायिक फसलें थे, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य हैं फसल और उसके उत्पादन अग्नि जिले बिहार में कौन से हैं, तो चावल में याद रखना है आपको रोहतास का, गेहूं में अभी 2017 में बेगूसराय आगे आ गया था उत्पादन में, ठीक है। मक्का में कटिहार आगे है, दलहन में पटना नालंदा है, गन्ना पश्चिम चंपारण और जूट पूर्णिया। देखिए ये तीन जो है नीचे का दलहन, गन्ना और जूट, ये कई बार पूछे गए हैं और ये इसमें यही तीनों जिला आगे रहते हैं। इसमें क्या होता है कि बदलाव होते रहता है, कभी बेगूसराय कभी मुजफ्फरपुर, इस तरीका से ये चेंजिंग आते रहता है। मक्का में भी जो है चेंजिंग आते रहता है उत्पादक क्षेत्र में, ठीक है। लेकिन ये फिक्स है, ये यहीं पे होता है सबसे ज़्यादा, तो ये क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ठीक है। आ, अब हम थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं कि समस्याएं, कृषि की समस्याएं जो है वो कितना है, उसके बाद हम फिर आगे चर्चा करेंगे पशुपालन के बारे में, ठीक है। अब देखिए बिहार में कृषि की समस्या क्या है। आखिर इतना कृषि योग्य भूमि होने के बावजूद भी बिहार कृषि में इतना पिछड़ा क्यों है, ये भी हम लोग आज जानने का प्रयास करेंगे। अगर आप देखें तो विश्व के जितने भी कृषि क्षेत्र हैं उसमें बिहार का भी स्थान उपजाऊ मिट्टी में जो है अग्नि श्रेणी में आता है। यहाँ की भी मिट्टी जो है विश्व के कृषि क्षेत्रों में जो कृषि के लिए जो जलवायु है, मिट्टी है, उसमें अग्नि राज्य या देश का अग्नि जिला में, सॉरी, देश का अग्नि राज्य में आता है बिहार। लेकिन यहाँ पे बहुत सारी समस्याएँ हैं कृषि के साथ। वो क्या क्या है जिस कारण से यहाँ पे जो है कृषि क्षेत्र में भी उतना विकास नहीं हो पाया है। सबसे पहला कारण हम प्राकृतिक कारण को रखते हैं, उसके अंतर्गत है आपका बाढ़। आप देखेंगे कि उत्तर बिहार एक तरफ बाढ़ से प्रभावित है। उत्तर बिहार में नदियों का जाल बिछा हुआ है और जून जुलाई जब बरसात का मौसम आता है तो यहाँ पे क्या होता है कि नदी जल से भर जाती है और जल जो हो जाता है अति जब जल का जब मात्रा बढ़ जाता है नदी में तो ये बाढ़ लाती है। और बाढ़ लाने से क्या होता है कि उत्तर बिहार लगभग इतने नदियां हैं कि पूरा लगभग जो है बहुत सारा क्षेत्र जो है यहाँ पे लगभग 60 प्रतिशत क्षेत्र जो है वो बाढ़ प्रभावित हो जाता है, जिस कारण से जो फसल होते हैं वो डूब जाते हैं और इससे बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है। वही दक्षिण बिहार को देखेंगे तो वहाँ पर वर्षा नहीं होती है और नदी भी कम है, तो वहाँ पे जो है गर्मी के महीनों में सुखाड़ आ जाती है। पशुपालन के लिए भी जो है वहाँ पे चारा की अभाव हो जाती है। तो इस प्रकार जो है यहाँ पर परेशानियाँ आपको जो है बिहार में हो जाती है बाढ़ और सूखा के कारण। उसके बाद जल जमाव, जब बाढ़ आता है तो वो तुरंत पानी इधर उधर जाता नहीं है, ठहराव हो जाता है पानी का, जल जमाव हो जाता है। उसके बाद मानसून का परिवर्तनकारी भी है, कभी कई बार वर्षा नहीं होती, कई बार इतना वर्षा होता है कि पूरा जो है खेत खलिहान सब डुबो देता है। तो ये मानसून का जो परिवर्तनकारी नीति है प्राकृतिक कारण, ये बहुत बड़ा जिम्मेदार है। एक महत्वपूर्ण तथ्य है, बिहार का लगभग 9 लाख हेक्टेयर भूमि जो है जल जमाव से ग्रसित है। एक बहुत बड़ा आंकड़ा है जो कि बिहार का लगभग 9 लाख हेक्टेयर भूमि जो है जल जमाव, जहां पे एक सीजनली जो फसल होता है मई जून के बाद, उसमें जल जमाव रहता है, जिस कारण से जो है एक फसल आपका हो नहीं पाता है। अब दूसरा कारण है संस्थागत कारण। संस्थागत कारण यह मानव निर्मित है। इसमें क्या है, जोत का आकार छोटा होना। आपको पता होगा कि बिहार पॉपुलेशन जनसंख्या घनत्व में भी सबसे अग्रणी राज्य है।
और यहाँ पे जनसंख्या घनत्व बहुत ज़्यादा है। और खेती में क्या होता है कि उसके वंशावली में अगर पिता है, पिता के चार बेटे हैं तो उसका फिर खेत क्या होता है, चार भागों में बट जाता है। फिर उसका आगे हुआ तो फिर उससे बट जाता है। तो खेत के आकार क्या हो जाते हैं, छोटे हो जाते हैं। और जब छोटे आकार हो जाते हैं तो उसे उन, उतना इनकम नहीं हो पाता है कृषक को तो वो खेती करना नहीं चाहते हैं। तो जोत का आकार छोटा होना भी बहुत बड़ा कारण है। और छोटा होने के कारण क्या होता है कि वहाँ तक बहुत सारे जो सामग्रियाँ हैं कृषि संबंधित वो नहीं पहुँच पाते। अगर मान लीजिए किसी को खेती करना है और वह मशीन से खेती करना करना आसान होता है और वहाँ पे जहाँ खेत है उनका, वहाँ पहुँचने का कोई साधन नहीं है, रास्ते नहीं है, छोटा सा भाग है, एक कट्ठे, दो कट्ठे का तो वहाँ पे जो है वो मशीन से खेती भी नहीं कर सकते हैं तो उससे भी बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है। तो जोत का आकार छोटा होना बहुत बड़ा कारण है। उसके बाद है भूमि का असमान वितरण। अगर आप बिहार को देखें, गौर करें तो अगर जातिगत यहाँ पे स्ट्रक्चर देखें तो अगड़ी जाति जितने भी हैं यहाँ पे बिहार में, उनके पास ज़्यादा ज़मीन है, जबकि जो एक मजदूर तबका का जो वर्ग है, जो नीची जाति का वर्ग है, उनके पास भूमि न के बराबर है, न ही मान के चलिए है, बहुत ही कम। तो ये भी बहुत बड़ा रीजन है। जो कृषक समुदाय के हैं, जो कृषि कर सकते हैं खेत में जा कर के, उनके पास ज़मीन नहीं है। और जो ज़मींदार हैं, जो अगड़ी जाति हैं, वो खुद से खेती करते नहीं, वो करवाते हैं। तो इससे भी क्या होता है कि कृषि में नुकसान होता है, ठीक है। तो भूमि का असमान वितरण भी एक प्रमुख कारण है। उसके बाद जो है बिहार में भूमि सुधार का अभाव रहा है। बहुत सारे कानून बने हैं, लेकिन जो है लागू नहीं किया गया है। और यहाँ का जो खेत है वो सीमांत प्रकार का है, जहाँ पूरे देश में औसतन जमीन जो है किसानों के पास एक दशमलव आठ हेक्टेयर है, वही बिहार में जो है नब्बे प्रतिशत सीमांत जोत हैं, यानी उन किसान के पास जो एक हेक्टेयर से कम है। कई बार पूछ सकता है कि सीमांत जोत किसे कहते हैं, यानी जिनके पास एक हेक्टेयर से कम खेत हो। तो बिहार में नब्बे प्रतिशत किसान ऐसे हैं जिनके पास बहुत ही कम खेत है, तो सीमांत जोत उसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये भी बहुत बड़ा कारण हो जाता है। और कृषि में तभी इनकम होता है जब आप बड़े लेवल पे, बड़े स्तर पे खेती करते हैं, ठीक है। ये संस्थागत कारण में आ गया। तकनीकी कारण भी अगर आप देखें, एक तरफ जब हरित क्रांति आई थी तो पूरे भारत में उसने प्रभाव डाला था, लेकिन बिहार उस समय भी अछूता रह गया था। उसके पीछे कई कारण हैं, राजनीतिक कारण भी है। हरित क्रांति बिहार में पूर्ण प्रभावी नहीं हुआ और पर्याप्त सिंचाई व्यवस्था यहाँ पे है। जो नहरें हैं मात्र आप देखेंगे कि बिहार में जो उत्तर पश्चिम क्षेत्र है, पश्चिम चंपारण, उधर ही कुछ नहर है। बाकी के क्षेत्रों में क्या है कि पंपिंग सेट के माध्यम से, तालाब के माध्यम से जो है सिंचाई की जाती है। तकनीकी का भी अभाव है बिहार में। बिहार में अभी भी बहुत जगह जो है हल से, बैलों से जो है आप खेत को जोतते हुए किसानों को देख सकते हैं। यानी परंपरागत कृषि यहाँ पे जो है वो ज़्यादा है। और यहाँ पे रसायन का जो प्रयोग जो खाद होता है वो भी बहुत कम किया गया है, जिस कारण से भी जो है कृषि में उतना जो है विकास नहीं हो पाया है। तो अपर्याप्त सिंचाई व्यवस्था, नवीन तकनीक की जगह परंपरागत कृषि तकनीक पर निर्भरता। आज भी जैसे यहाँ गेहूँ काटना है तो जनरली मजदूर लोग ही काटते हैं, लेकिन अगर आप देखें पंजाब हरियाणा को तो वहाँ पे मैक्सिमम काम अब जो है वो मशीनों के माध्यम से किया जाता है, हार्वेस्टिंग यंत्रों के माध्यम से किया जाता है। तो इसमें बिहार बहुत पिछड़ा है तकनीकी कारण, और इसके पीछे रीजन है जोत के आकार का छोटा होना भी, और खेती जहाँ पे होता है वहाँ तक जो है उस सामग्रियों का पहुँच नहीं पाना, क्योंकि जो स्ट्रक्चर है, बुनियादी स्ट्रक्चर, वो सही नहीं है। सड़कों जो सड़क हैं वो खेत से बहुत दूरी पे रहते हैं, जिस कारण से जो है, और जब फसल लगा होता है तो उस बीच से तो वो मशीन जा नहीं सकता है। इस कारण से भी बहुत सारी संरचनात्मक कारण के अंतर्गत हम इसको रखते हैं। चौथा है संरचनात्मक कारण, बिजली परिवहन बाजार का समुचित प्रबंध न होना। बिजली का भी अभाव था, वर्तमान में तो अब बिजली की व्यवस्था अच्छी हो रही है। परिवहन, परिवहन का अभाव है बिहार में, परिवहन संसाधन कमी है, बाजार भी जो है यहाँ पे नहीं है। और इसके लिए जो है कृषि रोड मैप पे वर्क किया जा रहा है बिहार में, समुचित जो नेम है नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट, ये सब की स्थापना किया जा रहा है। तो ये सब जो है कृषि की संरचनात्मक जो बाधाएं उसको दूर करेगा। अब देखिए यहाँ पे परिवहन की सुविधा खेतों तक नहीं होना, ये भी प्रमुख कारण संरचनात्मक में। खेत तक जो, जो सड़क है सभी खेत तक नहीं पहुँच पाते हैं। उसके बाद है आर्थिक कारण। अब सबसे प्रमुख कारण आर्थिक कारण को भी लेंगे हम, क्योंकि अगर हम बिहार को देखें तो बिहार शुरू से ही जब अंग्रेज आए हैं तब से शोषित रहा है। सबसे पहले अंग्रेज बिहार बंगाल प्रांत में ही आकर के शोषण किए हैं। जमींदारी व्यवस्था भी आई तो बिहार में ही सबसे ज़्यादा शोषण हुआ। तो शुरू से ही किसानों के पास वित्त की समस्या है, पैसे की समस्या है। उसके बाद दूसरा ऋण की समस्या है, इन्हें ऋण मुहैया नहीं हो पाता है, सरकार से प्रॉपर लाभ नहीं मिल पाता है, या ये कह लीजिए अगर मिलता भी है तो बड़े किसान जो है इसका फ़ायदा उठाते हैं, जो वास्तव में खेती करते हैं। देखिए यहाँ बिहार को अगर गौर कीजिए तो मैक्सिमम खेती जो है वो बटाईदारी व्यवस्था पर आधारित है। यहाँ बटाई आधारित जो कृषि है, जिस कारण से क्या होता है कि जो अगर सरकार कुछ प्रॉफिट भी देती है किसानों को, लाभ भी कुछ पहुंचाना चाहती है फसल बीमा से रिलेटेड या कुछ भी, तो वो किसान जो जिनके पास खेत है उन्हें मिल जाता है, बाकी जो उनसे बटाई लेकर के खेती कर रहे होते हैं उन्हें नहीं मिल पाता। वास्तविक में किसान तो वो होते हैं जो खेती कर रहे होते हैं, लेकिन वो फ़ायदा जो है उन किसानों को मिलता है जो अपने खेत को बटाई, यानी जो अमीर किसान हैं, जो जिनके पास ज़मीन ज़्यादा है। तो ये भी बहुत बड़ा कारण है ऋण की समस्या। ऋण भी लेना होता है केसीसी वगैरह तो उन्हें मिल जाती है, लेकिन उन्हें नहीं मिल पाता जो वास्तव में बटाई लेकर के खेती कर रहे होते हैं। तो इस कारण से भी खेती की स्थिति दुर्दशा हो रखी है बिहार में। उसके बाद ये सब पे सरकार को भी ध्यान देना चाहिए। उसके बाद कृषि उत्पादों का उचित मूल्य न मिलना। कृषि जो भी उत्पाद हैं बाजार के अभाव में उन्हें उचित मूल्य नहीं मिलता है। बिचौलिए जो होते हैं वो उसमें पैसे खा जाते हैं। अगर खेत से अगर आप फसल उठाएँ या जो भी सब्जी है या कुछ भी है तो वहाँ पे दो या तीन रुपये, वही अगर आप मार्केट में पहुँचते पहुँचते उस सब्जी का रेट दस से बारह रुपया हो जाता है। यानी मेन जो प्रॉफिट बिचौलिए को हो जाता है, ना ही किसान को यहाँ पे प्रॉफिट हो पाता है, जिससे कि वह जो है आगे विकास करें। ये सबसे बड़ी समस्या है। इसके लिए ई नैम जैसी सुविधाएँ बिहार में विकसित की जा रही है। उसके बाद है सामाजिक कारण, जनसंख्या घनत्व का दबाव तो है ही, कुशल श्रम का भी अभाव है, शिक्षित किसानों का न होना। शिक्षा भी एक महत्वपूर्ण कारण होता है, क्योंकि नई नई टेक्नोलॉजी को शिक्षित लोग ही जल्दी सीख पाते हैं। जो मूर्ख किसान हैं, जो अनपढ़ हैं, उनको जो है समझाना बहुत थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो शिक्षा का अभाव भी किसानों के लिए एक बहुत बड़ी समस्या है। राजनीतिक कारण जो है, दृढ़ इच्छा शक्ति बिहार की राजनीतिक कारण भी है। कोई भी यहाँ पे जो बेसिक बुनियादी स्ट्रक्चर का विकास नहीं किया जा रहा है। सिर्फ किसानों को केसीसी लोन या कुछ माफ़ कर देने से यहाँ का विकास नहीं होगा, बल्कि एक बुनियादी स्ट्रक्चर या कह लीजिए जैसे बिजली फ्री कर दिया जाए जिससे किसानों को फ़ायदा मिले, ये सब फ़ायदा जो पैसे देने से अच्छा है। ऋण जो कर्ज या जो देते हैं सरकार सरकार के द्वारा दिया जाता है, उससे अच्छा है कि वो बुनियादी स्ट्रक्चर को सुधारे, सड़क बनवाए खेतों तक, बिजली की सुविधा दे, फ्री कर दे किसानों के लिए बिजली, ठीक है, सिंचाई व्यवस्था लाए, आ, किसानों को सब्सिडी पे जो है बीज खाद बहुत सस्ते दाम पे मिले, तो ये सबसे जो है इनको फ़ायदा मिलेगा। लेकिन दृढ़ इच्छा शक्ति जो है राजनीतिक, इसका भी अभाव है। योजनाओं के क्रियान्वयन में भ्रष्टाचार भी बहुत ज़्यादा है। बिहार तो भ्रष्टाचार में आगे है ही और हर एक क्षेत्र में है, तो ये भी प्रमुख कारण है। अब इसका समाधान कैसे होगा? तो कारण के स्तर पर सुधार किया जाए, जो भी कारण है उसको देखते हुए सुधार किया जाए। ऐसे अभी कृषि रोड मैप तीन लाया गया है बिहार सरकार के द्वारा, जिसको कि 2017 से 22 के बीच में यह लागू किया गया है। उसके बाद है भूमि सुधार को लागू करना। जो भूमि सुधार अधिनियम बने हैं उन्नीस सौ बावन का, जिसे जमींदारी उन्मूलन अधिनियम है, 1956 का चकबंदी अधिनियम है और 1961 का हदबंदी अधिनियम है, इसको जो है लागू किया जाए। लेकिन सरकार जो है इसको लागू नहीं करवाती है। इसके पीछे कई कारण हैं, क्योंकि जो प्रमुख लीडर हैं बिहार में, जो भी नेता हैं, वो मेन रूप से जो है जमींदार कृषक वर्ग से आते हैं। जमींदारी उनकी रहती है, बहुत ज़्यादा मात्रा में ज़मीन रहता है, तो वो नहीं चाहते कि यह जो है अधिनियम आवे, चकबंदी हदबंदी, उसमें एक लिमिट तक ही आप खेती कर सकते हैं या इस तरीका का है, तो वो नहीं चाहते हैं। तो यहाँ पे जो राजनीतिक कारण भी बहुत बड़ा जिम्मेदार हो जाता है, हदबंदी चकबंदी जैसे नियमों का अधिनियम लागू ना हो पाना। उसके बाद है समेकित कृषि या एकीकृत कृषि को बढ़ावा देना। समेकित कृषि मतलब कृषि के साथ साथ अन्य भी काम, जैसे मत्स्य पालन है, पशुपालन है, वो भी करना, इसका विकास होना चाहिए। क्योंकि सिर्फ कृषि से जो है किसानों का विकास नहीं होगा, साथ साथ उसमें मछली पालन है, पशुपालन है, जैसे तरह तरह के जो उत्पादन हैं, ठीक है, वो भी साथ साथ करने से जो है समेकित कृषि होगा, तब जा करके किसानों का, जैसे आपका मधुमक्खी पालन है, ये सब पर भी सरकार जो है अब ध्यान दे रही है। मखाना उत्पादन है, मखाना जो खाने वाला है, तो बिहार में जो सब उत्पादन हो सकता है उस पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है समेकित कृषि के तहत। जैसे लीची उत्पादन, अब तो केला, लीची, ये सबको जो है टैग मिल रहा है बिहार में भी, और इसको बड़े स्तर पे, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो है पहचान मिल रही है। उसके बाद है जैविक कृषि को प्रोत्साहन, यानी जो जैविक कृषि है, जैसे खाद के लिए यूरिया पोटास का प्रयोग ना करके गोबर का प्रयोग करना, ठीक है। कृषि को उद्योग का दर्जा देना, यानी कृषि जिस प्रकार से उद्योग को रियायत मिलती है, कुछ छूट मिलता है, उसको जो है सरकार बीच बीच में जो है उद्योग को बढ़ावा देने के लिए प्रोत्साहन राशि देती है, उसी प्रकार कृषि के लिए भी यह राशि दिया जाना चाहिए। उसके बाद खाद्य प्रसंस्करण उद्योग को बढ़ावा देना चाहिए। खाद्य प्रसंस्करण उद्योग यानी ज़्यादा समय तक किसी भी खाद्य पदार्थ को, जैसे सब्जी है, फूड प्रोसेस्ड करके, जैसे अगर टोमेटो है उसके केचप बना करके, तो इस प्रकार से जो है बहुत सारे जो फसल है उसका खाद्य प्रसंस्करण का उद्योग करके बढ़ावा दिया जाए, जिससे कि किसानों को उचित मूल्य मिले और पूरे मार्केटिंग हो सके। उसके बाद है कृषि रोड मैप तीन का उद्देश्य क्या है? उत्पादन में वृद्धि, खाद्य सुरक्षा, यानी जो खाद्य सुरक्षा है वो जो खाद्य का फसल उत्पादन में जो नष्ट हो जाता है वो कम हो, पोषण की सुरक्षा हो, किसानों की आय में वृद्धि की जाए, यानी बीस सौ बाईस तक दुगुना करने का लक्ष्य भी रखा गया था। कृषि विकास में समावेशी विकास को बढ़ावा, यानी कृषि के साथ साथ पशुपालन, कृषि में रोजगार सृजन करना, महिलाओं की स्थिति में सुधार। अब देखिए कृषि रोड मैप तीन और बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कृषि, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं आपके एग्जाम में। कृषि रोड मैप एक दो के अनुभवों को शामिल कर कृषि रोड मैप तीन बनाया गया है। इसे इंद्रधनुषी कार्यक्रम का नाम दिया गया है। कई बार पूछेगा कि कृषि रोड मैप तीन का अन्य नाम क्या है, तो इसे इंद्रधनुषी कार्यक्रम भी कहा जाता है। कृषि रोड मैप तीन में बारह विभागों के कार्यक्रमों को शामिल किया गया है और पाँच वर्षों में जो सत्रह से बाईस थे उसमें एक दशमलव पाँच चार लाख करोड़ खर्च करने का लक्ष्य रखा गया है। जैविक कॉरिडोर के तहत फल एवं सब्जियों के उत्पादन के लिए छह हजार रुपया प्रति किसान अग्रिम अनुदान करने की व्यवस्था की गई है। पटना से भागलपुर गंगा के किनारे तथा दनियावा बिहार शरीफ जो है एनएच और एसएच स्टेट हाईवे और नेशनल हाईवे के किनारे जैविक कॉरिडोर विकसित करने का प्रयास किया जा रहा है। यानी खेती उसके दोनों तरफ जो है सब्जी उत्पादन ठीक है किया जाएगा। जमीन का संरक्षण एवं उनके कंप्यूटरीकरण को बढ़ावा, जो भी डाटा है उसको कंप्यूटरीकृत किया जा रहा है। कृषि के लिए अलग से बिजली फीडर की स्थापना करने का प्रयास किया जा रहा है। बिजली संचालित पंप सेट का पंप सेट जो होता है, पंपिंग सेट जिससे पानी सिंचाई होती है, वो व्यवस्था किया जा रहा है। हरियाली मिशन के तहत वन क्षेत्र को सत्रह प्रतिशत तक करने का लक्ष्य रखा गया है, जिसके तहत पेड़ लगाए जा रहे हैं। और बिहार को बीज हब के रूप में स्थापित किया जा रहा है और इसका केंद्र हाजीपुर है। कई बार पूछ सकता है बीज हब का केंद्र बिहार में कौन सा है, तो हाजीपुर। भारत के प्रत्येक थाली में बिहार के एक व्यंजन यानी सब्जी को पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है कृषि रोड मैप थ्री के तहत। और अन्य पहल के तहत जो है बहुत सारे जो कृषि विश्वविद्यालय खोले जा रहे हैं, जिससे गया में कृषि अभियांत्रिकी महाविद्यालय खोला गया है, पटना में कृषि व्यवसाय प्रबंधन संस्थान खोला गया है।
आरा में जैव प्रौद्योगिकी महाविद्यालय खोला गया है। और एक महत्वपूर्ण तथ्य है, इजराइल की मदद से नालंदा में सब्जी तथा वैशाली में लीची आम से संबंधित अनुसंधान केंद्र की स्थापना बिहार में किया गया है। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है किसके मदद से, तो इजराइल की मदद से। तो ये आपने देखा कि महत्वपूर्ण तथ्य कृषि रोड मैप तीन के है। अब जो है हम चर्चा करेंगे पशुपालन से, ठीक है। पशुपालन और मत्स्य पालन का बहुत छोटा टॉपिक है, ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है, मात्र पाँच मिनट में ये हो जाएगा, तो इसको भी आप देख लें। पशुपालन बिहार जैसे कृषि प्रधान राज्य की अर्थव्यवस्था में पशुधन का महत्वपूर्ण स्थान है। पशुधन राज्य में कुल पशु संपदा वर्ष 2012 की गणना के अनुसार छत्तीस दशमलव छः तीन एक करोड़ है। राज्य में प्रति पाँच व्यक्तियों पर एक पशु उपलब्ध है। बिहार देश के दो प्रतिशत भेड़, नौ प्रतिशत बकरियां, दस प्रतिशत सुअर, दस प्रतिशत गाय और भैंसें, यानी पूरे राज्य का दस प्रतिशत लगभग गाय भैंसें यहाँ पे उपलब्ध है। बिहार में पटना, बेगूसराय, मुजफ्फरपुर जिले डेयरी उद्योग के लिए प्रमुख केंद्र हैं। कई बार पूछेगा कि बिहार में कौन सा क्षेत्र जो है डेयरी उद्योग के लिए फेमस है, तो पटना, बेगूसराय और मुजफ्फरपुर। बेगूसराय का आपने सुधा फैक्ट्री का नाम सुना होगा। तो ये सब क्षेत्र दुग्ध उत्पादन में अग्रणी है। बिहार में उपलब्ध पशु संसाधन कितने लाख में है ये पूछेगा नहीं, लेकिन फिर भी एक बार देख लीजिए। 124 लाख के आसपास गाय है, छियासठ दशमलव नौ आठ के आसपास जो है आपका लाख में भैंस है, बकरी एक सौ एक दशमलव छः नौ और मुर्गी बत्तख एक सौ चौदह दशमलव एक चार। सबसे ज़्यादा बिहार में गायों की संख्या लाख में है, ठीक है। अब है पशुधन में सर्वाधिक संख्या में जो है गाय में सबसे ज़्यादा गाय अररिया में है और भैंस, ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा भैंस कहाँ पाया जाता है बिहार में, तो मधेपुरा में, और बकरी में भी अररिया है। गरीबों का गाय भी कहा जाता है बकरी को, महात्मा गांधी ने इसे गरीबों का गाय भी कहा है बकरी को, और यह बिहार के अररिया में सबसे ज़्यादा संख्या में है। पोल्ट्री जो पक्षी होता है, जो बत्तख, मुर्गा, ये सब, ये कटिहार में सर्वाधिक है। दुग्ध उत्पादन में शीर्ष जिले समस्तीपुर, पटना, बेगूसराय है। गाय के दूध में, बकरी के दूध में अररिया, पूर्वी चंपारण और मुजफ्फरपुर है। मत्स्य उत्पादन को देख लेते हैं। मछली उत्पादन, राज्य में मछली का प्रति व्यक्ति उपलब्धता सात दशमलव सात किलोग्राम है, जो कि राष्ट्रीय औसत दस किलोग्राम से कम है। यानी प्रति व्यक्ति यहाँ पे जो है सात दशमलव सात किलोग्राम प्रति वर्ष ही उपलब्धता है मछली का, जबकि राष्ट्रीय औसत है देश का दस, यानी बिहार पिछड़ा है मत्स्य पालन में। मत्स्य एवं मत्स्य बीज उत्पादक शीर्ष जिले अगर देखें बिहार में तो वो मत्स्य में, मछली में मधुबनी, पूर्वी चंपारण और दरभंगा आगे है, जबकि मत्स्य बीज में मधुबनी, दरभंगा और पूर्वी चंपारण आगे हैं, अग्नि जिले हैं। तो ये याद रखना है आपका मछली उत्पादन में जो उत्तर पूर्वी या उत्तर बिहार के जो कुछ जिले हैं वो प्रमुख हैं। अब देखिए कुछ भूमि सुधार अधिनियम बने हैं। एक भूमि सुधार अधिनियम 1950 में लागू किया गया है, एक भूदान अधिनियम उन्नीस सौ चौवन में, बिहार राज्य चकबंदी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन में, और ये सब स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद ही बना दिए गए थे, लेकिन फिर भी अभी तक इसको ढंग से लागू नहीं किया गया है। भूमि अधिनियम 1961, भूमि हदबंदी अधिनियम उन्नीस सौ बासठ। तो इस प्रकार ये भी इम्पोर्टेंट तथ्य हो जाता है, तो इसको आप जरूर नोट कर लें। थोड़ा सा वीडियो बड़ा हो रहा है तो ऑब्जेक्टिव्स का जो सेट प्रैक्टिस है वो मैं अगले वीडियो में करूंगा। अगर आपको अच्छा लगता है तो इसको लाइक करें, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन जरूर दबा लें जो कि नेक्स्ट वीडियो आपको मिलता रहे, और दोस्तों इसको शेयर भी करें, जिससे क्या होगा कि मुझे भी प्रोत्साहन मिलेगा और मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आपको बनाऊंगा। ठीक है, आज के लिए इतना ही। Thank you so much watching for this video.